है अग्जिनेर्स त्रीसों बश्चनती तो आज आपके रहे हैं एक सिक्यूरिटी डिवाइस जो कि इसके सामने यह जो एकू सेंसर आप देख रहें इसके सामने कोई भी हात लाएंगी या फिर कोई भी इसमें से गुज़रेगा तो तुरंद आपके मोबाइल पर कॉलिंग आ जाएगा मतलब आपको समझ में आ जाएगा कि आपके दर्बाद से कोई गुज़ा है तो यह जो प्रोजेक्ट है यह किस पगट से आप आसानी से घर में बना सकते हैं वह आज हम लोग सीखेंगे और देखेंगे किस पगट से यह काम कर रहें तो चलिए शुरू करते हैं अशका वीडियो इस वीडियो इस वीडियो इस पट्राइल के लिए नीचे देवाँ लिंक पे क्लिक करें तो यह जो डिबाइस आप देख रहे हैं यह एक छोटा सा एक डिबाइस है जिसके मदस से कई पे भी आप लगाएंगे तो सीकुरिटी स्टार्ट हो जाएगा मतलब यह जो इकू सेंसर अब देख रहें इकू सेंसर इसके मदद से आसानी से इसके सामने अगर कोई आएगा सौ मिटर के दुरी पर कोई भी आएगा तो यह तुरंत यह कैप्चर कर लेगा और आपके मोबाइल पे यह सेंड कर देगा एक फोन इसके मदद से आपको पता चल जाएगा कौन इस पे आया है सामने ठीक है तो अभी देखिए इसका जो सार्गिट है उसको मैंने लगया है एक 80מb लगा दिया और यहाँ पर एक दो स्पिकल लगाई है जो कि eco sense करेगा और eco trigger करेगा तो यह trigger देखिए इसके मदद से होगा तो यह के इनपूर्ट अटपूर्ट आपको दिखा दिते हैं तो यह जो यहाँ पर हमने SIM लगा दिया है और इसका PIN कुछ PIN है तो PIN का नाम है यहाँ पर जो First PIN है वो आप लोग Antenna यूज करेंगे तो Antenna को यूज करने के लिए यह PIN पर connection करना होगा उसके बाद जो PIN आएगा वो होगा BCC सी या Ole אחד 5 बोल्ट यहां पर रोवेट करें के ठीक है और इसके बात जो आएगा वह लगा रीसेट जो कि यह भी जूरूर्द निये रीसेट का काप का मेरा ब्री लोका थोड़ देंगे उसके बात हो जो पिन आएगा वह और इसके बाद जो पीन होगा TX उसके बाद जो लास्ट पीन आएगा वो होगा ग्राउंड तो इस पर हम लोग इस तरह प्रोवाइट करेंगे तो इस पर जो पीन है RS मतलब reset को छोड़ के सभी पीन पर हम लोग connection करेंगे माइक्र कुट्रोलर पर connection करेंगे तो TX को RX पर करेंगे RX को TX पर connection करेंगे और दूसरी तरह आगर देखेंगे तो और भी पीन है जिसके अभी हम लोग को ज़रूरत नहीं है अगर आप दूसरी कोई project बनाएंगे तो ज़रूरत होगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते तो फास्ट जो पीन है वो होगा ring तो ring के लिए आप लोग को फास्ट पीन यूज करना होगा उसके बाद जो पीन है M I C N ठीक है और इसके बाद जो होगा speaker के लिए connection होगा उसके बाद जो पिन है वो भी speaker के लिए ठीक है तो speaker के left right के लिए हम लोग को ये connection करना होगा इस तरह हम लोग इसका connection कर सकते है तो आभी चलिए इसके मदद से जो circuit हमने बनाया है वो आज हम लोग किस पगर से बना सकते है आसानी से वो सीखते है आसानी से बनाया है तो ये जो device है ये complete हो गया है अभी इस पर हम लोग सीम लगाएंगी तो सीम लगाने के लिए हम लोग को कोई भी GSM सीम ज़रूत होगा मतलब 2G या 3G जो की सीम होगा वो ही इस पर यूज होगा तो वो सीम हम लोग इस पर लगाएंगे उसके पाद हम लोग इस पर programming डालेंगे programming पे एक changes करना होगा क्यूंकि programming पे आपका जो mobile number है वो इसके डालना होगा क्यूंकि कहाँ पर phone करेगा वो number इस पर नहीं डालेंगे तो आपके mobile पर call नहीं आएगा तो अभी इसको सीम डालेंगे उसके बाद हम लोग प्रोग्रामिंग पर जाएंगे और प्रोग्रामिंग देखेंगे किस पर गड़ से मोबाल नमबर कहां पर डालना होता है तो चलिए अभी इसको सीम लगा के हम लोग टेस्ट करते हैं तो आप हम लोग कॉंपेटर पर आ गया है तो यहां पर जो पोग्रामिंग आप देख रहें इस पोग्रामिंग पर जैसा है वैसे रहने दीजिए इसका सिर्फ एक चीज़ आपको चेंज करना होगा यहां पर देखिए एड़ेटी प्लस लिकार है ठीक है प्लस के बाद यू आपके नामबर होगा तो जैसी कि इंडिया का कांट्रिकूट है प्लस नाइन वॉन उसके बाद होगा आपके जो भी नमबर होगा वो नमबर आप टाइप करेंगी यहां पर टाइप करने के बाद आपको यह पोग्रामिंग जो है वह आप लुट कर दाना होगा ठीक है तो अपzelेट होने के बाद तो अभी देखिए अपलूट हो गया है अभी इस mikrocontroller को खोलेंगे जो साथ है को अब यह कॉब्रीट होो गया है तो यहां पर मैंने एक mobile रक सरेण आएगा एगा इस तो देखिए अगाम इस पर हाता हूँ तो था जुल दिया तो अभी कॉल आएगा इस पर आरे हैं तो देखिए आपने शेट कॉल आज्या है तो इसके सामने जब भी हात लाएगे या फिर इसके सामने से कोई घुर गुजड़ेगा तो तुरंत आपके mobile पे calling आ जाएगा तो ये जो project है ये बहुत ही अच्छा एक project है तो देखा आपने किस पकट से आसानी से एक security device हम लोग बना सकते हैं अपने घर पे और वो device से हम लोगों के mobile पे भी calling आएगा तो अगर वीडियो का चलागा तो like जरू केज़ेगा और अपने दोस्तों जरूर शेयर केज़ेगा अजके लिए थे थे ख्यूस्तों बाइ